दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc first year second semester botany के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरा sphagnum के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम sphagnum से जुड़े हुए इसके क्लासिफिकेशन, इसके Habit and Habitat और थैलस स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपके BSc 2nd Semester Botany से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक से रिलेटेड मैंने वीडियो अपलोड कर रखे हैं। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पर आपको सभी टॉपिक के वीडियो प्लेलिस्ट वाइज मिल जाएंगे। तो आप ज़रूर उन सभी वीडियो को देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। तो आइए बात करते हैं हम जनरा sphagnum की। तो sphagnum का सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन देखेंगे, यानी कि सिस्टमेटिक पोजीशन देखेंगे। तो सबसे पहले है डिवीज़न, इसका डिवीज़न है ब्रायोफाइटा, क्लास है ब्रायोप्सिडा जिसे हम मसाई भी कहते हैं, सब क्लास है स्फेग्नेडी, ऑर्डर है स्फेग्नेल्स, फैमिली है स्फेग्नेसी और जीनस है sphagnum. तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि फैमिली स्फेग्नेसी के अंतर्गत आपको केवल एक ही जीनस देखने को मिलेगा और वो है sphagnum. तो यदि हम बात करें sphagnum की, तो sphagnum को हम बॉग मास, पीट मास या टफ मास के नाम से भी जानते हैं। तो sphagnum को बॉग मास या पीट मास कहने का रीज़न क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि जो sphagnum है वो आसानी से एसिडिक मार्सी प्लेस यानी कि बॉग में आसानी से ग्रो कर पाता है, इसलिए इसे कहते हैं बॉग मास। और इसी के साथ साथ जो इसकी प्लांट बॉडी है जब डेड कर जाती है तो वो सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर देता है, इसलिए इसे बोला जाता है peat moss. Sphagnum is represented by about 336 species which are cosmopolitan in distribution. तो sphagnum की लगभग 336 जातियां ज्ञात हैं जो कि लगभग सभी जगहों पर पाई जाती हैं। वहीं हम बात करें भारत में, तो भारत में इसकी केवल 20 स्पीसीज ज्ञात हैं। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज हैं जैसे कि sphagnum nemoratum, sphagnum squarrosum, sphagnum tenellum और sphagnum मोलस्कम। इसकी कुछ स्पीसीज जो हाइड्रोफिटिक होने के कारण सबमर्ज होती हैं, यानी कि पानी में डूबी हुई होती हैं, जैसे कि sphagnum ओबेसम और sphagnum कप्सीडेटम। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं sphagnum के Habit and Habitat, यानी कि इसके आवास और स्वभाव के बारे में। तो इसकी जो स्पीसीज होती हैं वो एक्वेटिक होती हैं, यानी कि जलीय होती हैं। कुछ ऐसी होती हैं जो कि टेरेस्ट्रियल रीजन पे पाई जाती हैं, यानी कि सेमी एक्वेटिक होती हैं। और इसी के साथ साथ कुछ मार्सी प्लेस पे पाई जाती हैं, दलदली क्षेत्रों पे पाई जाती हैं। इसी के साथ साथ ये तालाबों तथा जो बड़े झील हैं उनके किनारों यानी मार्जिन पे पाई जाती हैं। और ये इसके अलावा वेट हिल यानी कि जो मॉइस्ट प्लेस है या फिर जो गीली मिट्टी होती है वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। तो sphagnum की जो जातियाँ होती हैं वो बड़े-बड़े झीलों के प्राय किनारे पर उगना स्टार्ट करती हैं और धीरे-धीरे ये क्या करती हैं, पूरी वाटर बॉडी को यानी कि पूरे तालाब को ढक लेती हैं। तो पूरे तालाब को ढकने की वजह से ये ट्रांसफॉर्म हो जाती हैं बॉग में, इसलिए sphagnum को हम बॉग मास कहते हैं।
आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं sphagnum के प्लांट बॉडी की। तो सबसे पहले हम इसके एक्सटर्नल फीचर को देखेंगे। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जितने भी ब्रायोफाइट्स होते हैं उनके जो मेन प्लांट होते हैं वो गैमेटोफाइट होते हैं। तो sphagnum की जो प्लांट बॉडी होती है वो भी गैमेटोफाइट होती है और ये दो स्टेज में आपको देखने को मिलेगा। पहला है जुवेनाइल प्रोटोनीमा स्टेज और जो सेकंड है वो है लीफी गैमेटोफाइट स्टेज। तो अगर हम बात करें जुवेनाइल प्रोटोनीमा स्टेज की तो इसका जो फॉर्मेशन होता है वो होता है स्पोर से। तो जब sphagnum का स्पोर जो होता है वो जर्मिनेट करता है तो सबसे पहले बनाता है जुवेनाइल प्रोटोनीमा स्टेज और बाद में जब ये एडल्ट फॉर्म में आता है और एडल्ट फॉर्म में आते ही बनाता है लीफी गैमेटोफाइट स्टेज। तो इसकी जो जुवेनाइल प्रोटोनीमा स्टेज होती है यह इरेगुलर लोब्ड थैलस होती है और ये जनरली वन सेल थिक होती है। तो ये जो जुवेनाइल प्रोटीनीमा स्टेज है यह सबस्ट्रेटम से जुड़ती है और सबस्ट्रेटम से किससे जुड़ती है, राइजॉइड से, और राइजॉइड में आपको ऑब्लिक्यू सेप्टा देखने को मिलता है। तो जैसा कि फिगर में आप राइट साइड देख सकते हैं ये थैलस प्रोटोनीमा है जो कि इरेगुलर शेप का है और आगे जो डेवलप करता है तो इससे राइजॉइड बनते हैं और ये सबस्ट्रेटम से अटैच्ड होता है और ये बाद में जब ग्रो करता है यानी कि एडल्ट फॉर्म में आता है तो लीफी गैमेटोफोर स्टेज बनाता है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है from protonema arise the erect leafy gametophyte called gametophore. तो जो प्रोटोनीमा है ये ऊपर की ओर बढ़ता है और इसी से एक लीफी गैमेटोफाइट स्टेज निकलती है जिसे हम गैमेटोफोर कहते हैं। Very young gametophytes bear multicellular rhizoid with oblique septa. तो जो यंग गैमेटोफाइट्स होते हैं उनमें मल्टी सेलुलर राइजॉइड पाए जाते हैं और उसमें ऑब्लिक्यू सेप्टा होती है। लेकिन जब ये मैच्योर गैमेटोफाइट में होते हैं तो इनमें राइजॉइड नहीं पाई जाती। तो इनमें राइजॉइड की आवश्यकता क्यों नहीं होती, आगे हम वीडियो में जानेंगे। Mature gametophore can be differentiated into upright branches, axis, overall stem and leaves. तो जो मैच्योर गैमेटोफाइट होते हैं वो डिफ्रेंशिएट होते हैं मेन एक्सिस में जिसे स्टेम कहते हैं और इसी के साथ साथ इसमें लीफ लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है। तो जैसा कि राइट साइड आप फिगर में देख सकते हैं ये आपको मैच्योर गैमेटोफाइट देखने को मिलेगा। तो आइए हम नेक्स्ट बात करते हैं इसके मेन एक्सिस और ब्रांचेस की। इसके मेन एक्सिस और ब्रांचेस कैसे होते हैं। तो इसका जो मेन एक्सिस होता है जब यंग स्टेज में होता है तो ये सॉफ्ट और वीक होता है, बट जब ये मैच्योर हो जाता है तो ये इरेक्ट और स्टाउट हो जाता है। स्टाउट का मतलब कि ये मजबूत हो जाता है। यदि हम बात करें इसके हाइट की तो इसकी हाइट लगभग 12 इंच के बराबर होती है और इसका जो डायमीटर होता है वो लगभग 1.2 mm होता है।
तो sphagnum की जो एक्वेटिक स्पीसीज़ है वो प्रायः लंबी होती हैं, जबकि जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म है यानी कि जो ज़मीन पर पाए जाने वाले sphagnum की जातियाँ होती हैं वो प्रायः कुछ छोटी होती हैं। At the apex of the main stem many small branches of limited growth are densely crowded forming a compact head called coma. तो जो मेन स्टेम का एपिक्स वाला पार्ट होता है यानी कि जो ऊपर वाला पार्ट होता है वहाँ पर ढेर सारी ब्रांचेस निकल जाती हैं और वो क्या करती हैं, पूरी तरह से क्राउडेड कर देती हैं, पूरी तरह से घेर लेती हैं और एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाती है जिसे हम बोलते हैं कोमा। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं ऊपर की तरफ ढेर सारे ब्रांचेस हैं और वो चारों तरफ से क्या हुई हैं, घेरी हुई हैं और यही स्ट्रक्चर क्या कहलाती है, कोमा कहलाती है। अब यदि हम बात करें इनके ब्रांचेस की तो इनमें दो तरह की ब्रांचेस देखने को मिलती हैं, एक होता है डाइवर्जेंट और दूसरा होता है पेंडेंट। तो यदि हम बात करें डाइवर्जेंट ब्रांचेस की, these branches grow out laterally from the stem and extend outward in a horizontal position. तो ये जो ब्रांचेस होती हैं वो लेटरली निकलती हैं और हॉरिजॉन्टल फॉर्म में होती हैं, यानी कि ये लंबवत रूप में आपको दिखाई देंगी। वहीं हम बात करें पेंडेंट की, तो पेंडेंट ब्रांच को हम डिकरेंट ब्रांच भी कहते हैं। These branches grow out laterally from the stem, drop और hang over और run very close to the stem. तो ये जो पेंडेंट ब्रांचेस होती हैं वो लंबी होती हैं और नीचे की ओर लटकी हुई होती हैं और बहुत ही स्टेम के क्लोज आ जाती हैं। तो आप फिगर में ये दोनों तरह के ब्रांचेस देख सकते हैं, एक ब्रांच है डाइवर्जेंट और दूसरा है पेंडेंट। वहीं हम बात करें sphagnum की कुछ सबमर्ज्ड स्पीसीज़ की, जैसे कि sphagnum ओवेसम और sphagnum कस्पिडेटम। तो इनमें जो ब्रांचेज होती हैं वो एक ही तरह की होती हैं, यानी कि आपको इनमें डाइवर्जेंट और पेंडेंट टाइप के ब्रांचेस देखने को नहीं मिलती। जितने भी ब्रांचेज होंगे वो सभी एक ही तरह के होंगे। अब बात करते हैं इनके लीफ की, तो इनकी जो लीफ होती है वो मेन स्टेम और उसी के साथ साथ ये ब्रांचेस पे भी पाए जाते हैं। On the stem they are little apart while on the branches they are smaller and overlapping. तो जो स्टेम पे पाई जाने वाली लीफ होती हैं वो दूर दूर होती हैं, जबकि जो ब्रांच पे पाई जाने वाली लीफ होती हैं वो स्मॉल होती हैं और एक दूसरे पर ओवरलैप होती हैं। Leaves are arrange in spiral manner with a phyllotaxy of two by five, that's means sixth leaf will come above the first leaf. तो आपको बता दें कि जो लीफ का अरेंजमेंट होता है उसे हम फाइलोटैक्सी कहते हैं और इनकी जो पत्तियां होती हैं वो स्पाइरली अरेंज होती हैं और इसका जो फाइलोटैक्सी होता है वो टू बाई फाइव होता है। इसका मतलब यह है कि प्रत्येक जो दो सर्किल है वो पांच पत्तियां पूरी करती हैं और जो छठी पत्ती होती है वो पहले वाले के ऊपर दिखाई देती है।
यदि बात करें इनके लीफ के स्ट्रक्चर की तो ये थिन होती हैं, स्मॉल होती हैं, फ्लैसी होती हैं, ऑब्लॉन्ग होती हैं और इनका जो बेस वाला रीजन होता है वो ब्रॉड होता है यानी कि चौड़ा होता है। The margin is entire with acute apex और इनका जो मार्जिन होता है वो सीधा होता है और जो एपेक्स वाला रीजन होता है वो एक्यूट यानी कि नुकीला होता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि इनमें जो मिडरीब होता है पत्तियों में नहीं पाया जाता। In surface view the leaf show meshes composed of two different type of cell. तो इनकी पत्तियों में दो तरह के सेल दिखाई देते हैं, एक होता है फोटोसिंथेटिक सेल और दूसरा है हाइलाइन सेल। तो इनके बारे में हम आगे अभी डिटेल में समझेंगे। तो इनमें जो फोटोसिंथेटिक सेल होती हैं वो स्मॉलर होती हैं, इन्हें एसिमिलेटरी सेल भी कहते हैं क्योंकि ये क्लोरोफिल रखते हैं, ठीक है, और ये जीवित कोशिकाएँ होती हैं। दूसरा है हाइलाइन रोम्बॉइडल सेल। तो जो फोटोसिंथेटिक सेल होती हैं वो ग्रीन कलर की होती हैं, जबकि हाइलाइन रोम्बॉइडल सेल जो होती हैं वो कलरलेस होती हैं। तो जो फोटोसिंथेटिक सेल होती हैं वो ट्रायंगुलर होती हैं या फिर बाइकॉन्वेक्स होती हैं और इसी के साथ इनमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो डिस्कॉइड शेप होता है। तो यहाँ पर आप फिगर में देख सकते हैं कि जो फोटोसिंथेटिक सेल है वो ग्रीन कलर की है और जो हाइलाइनल सेल है वो पॉलीगोनल होती हैं यानी कि कई शेप की होती हैं। तो जो ये हाइलाइन सेल होती हैं ये कलरलेस की होती हैं क्योंकि ये अपने प्रोटोप्लास्ट को लूज़ कर जाती हैं। तो हाइलाइन सेल के जो वॉल होते हैं उसमें ढेर सारे पोर होते हैं और इनकी जो थिकनिंग होती है वो स्पाइरली होती है। The hyaline cell have a remarkable capacity of absorption and retention of water, hence called capillary cell. तो हाइलाइन सेल का जो सबसे मेन फंक्शन है, इनमें वाटर रिटेंशन प्रॉपर्टी होती है, यानी कि ये अपने अंदर वाटर को रख सकते हैं और वाटर एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी भी होती है। ये बहुत आसानी से वाटर को एब्जॉर्ब कर पाते हैं, इसलिए इन्हें हम कैपिलरी सेल भी कहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम sphagnum से जुड़े हुए इसके क्लासिफिकेशन, Habit and Habitat और इसके थैलस के एक्सटर्नल फीचर के बारे में जाना। अगले पार्ट में हम sphagnum के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आपको आज का पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।